तुम जो गुस्सा भी करो तो मुझे प्यार लगता है। जाने क्यों मैं तो जो भी कहूँ तुम्हें इकरार लगता है। जाने क्यों छोड़ो भी ये अदा, पास आके जरा बात दिल की कोई कह दो ना। हे सोना हे सोना।
Hi guys hey guys welcome back to my channel. I hope आप सभी लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। मैं भी बहुत ज़्यादा अच्छी हूँ और आज की वीडियो में ना मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ वेस्टर्न करवा चौथ मेकअप लुक। आप लोगों ने टाइटल तो पढ़ ही लिया होगा, सो डेफिनेटली आप लोग समझ ही गए होंगे कि मैं ये वाला लुक क्रिएट कर रही हूँ। ओके, इससे पहले मैं एक वीडियो डाल चुकी हूँ ऑलरेडी करवा चौथ के ऊपर और मेरे को था कि भाई मैं दो तीन डालूँ सबके लिए, क्योंकि कोई कोई होता है ना ऐसा पूछता है कि आप कोई सिंपल ड्रेस में बताओ, आप ना ये ड्रेस में बताओ। सो, मैंने सोचा मैं क्यों ना दो तीन लुक कर देती हूँ और फेस्टिवल भी बैक टू बैक आ रहे हैं, सो, उस हिसाब से मुझे क्रिएट भी करना पड़ता है, मतलब कि तो मैंने सोचा अभी मैं बैक टू बैक जितना हो सकेगा मैं शूट करूँगी, बिल्कुल भी मतलब मैं गैप नहीं लेने वाली अभी। ओके, सो आप लोग कमेंट कर सकते हो कि दीदी आप ये करो वो करो। ओके, बहुत लाइक डिसेंट टाइप का मैं मैंने क्रिएट करने की कोशिश की है। लोग होते हैं ना वेस्टर्न टाइप का भी होता है किसी किसी को कि भाई हम वेस्टर्न पहने करवा चौथ में भी। सो, मैंने उस हिसाब से कुछ क्रिएट करने की कोशिश की है। लुक एट माई आई, कितना मतलब कितना सही आई लुक लग रहा है ये वाला इस लिपस्टिक बोर्ड लिप्स बोर्ड लिपस्टिक के साथ। ये बन आपको लग रहा होगा कि मैंने खोला क्यों है। मैंने हिना खान को देखा था, एक हिना खान जी हैं उनको देखा था मैंने एक फ़ोटो में या फिर आई थिंक एक वीडियो था बिग बॉस का, तो उन्होंने ना इस ऐसा ही कुछ हेयर स्टाइल की हुई थी, तो मैंने बंद करके थोड़ा सा इसको निकाल दिया है साइड में। ओवरऑल लुक बहुत सुंदर लग रहा है। जितना डिफिकल्ट लग रहा है ये लुक ना बहुत डिफिकल्ट लग रहा होगा आपको, क्योंकि आई लुक मैंने बहुत मेहनत से किया है और पूरा लुक बहुत ही मेहनत से किया है। सो, जितना डिफिकल्ट है अगर आप सीख जाओगे तो आपको उतना ही ईजी लगेगा गाइज, ट्रस्ट मी। सो उसके लिए आपको मेरी वीडियो में एंड तक बना रहना पड़ेगा। एंड गाइज अभी तक अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया है ना तो जल्दी से जाके फॉलो करो, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। Okay, if you like my content so please do subscribe my channel now without any waste of time. Let's get started.
अच्छा गाइस, हम आ गए वॉइस ओवर में और सबसे पहले आपको पता ही है मैं क्या करती हूँ, अपनी स्किन केयर करूँगी। लॉरियल पेरिस का माइक्रो क्रिस्टल वाला ये है, ये ना toner serum, sorry toner types का है, इसको माइक्रो क्रिस्टल बोलते हैं। मेरे पास छोटी पैकेजिंग थी तो मैंने सोचा मैं ट्राई करती हूँ। असफा हलाल का ये है फेस सीरम। ये सीरम ना बिल्कुल वाटर बेस्ड टेक्सचर है और ऑयली ऑयलीनेस बिल्कुल नहीं छोड़ेगा। गुड वाइब्स की ये है मेरे पास क्रीम, ये न्यूली लॉन्च थी तो मैंने खुद ने मंगवाई थी। काफ़ी अच्छी वाली मॉइस्चराइजिंग क्रीम है। ऐसे वाले मौसम में ना कुछ ऐसा ही क्रीम लगाया करो, काफ़ी अच्छी पसंद आएगी आप लोगों को। सो, बहुत अच्छे से मैं पहले अपना फेस मॉइस्चराइज़ कर लेती हूँ, क्योंकि मैंने देखा था बीच में मैंने दो तीन दिन जल्दी जल्दी स्किन केयर करके फाउंडेशन लगा लिया ना, तो एक बड़ा सा पिंपल आ गया जो आपको सामने दिख भी रहा होगा। भाई मैंने सोचा मुझे फेस में पिंपल नहीं चाहिए, इसलिए स्किन केयर ज़रूरी करो। यहाँ पे लिप बाम लगा लूँगी लिट my glam की, अच्छे से मैं लिप्स को भी मॉइस्चराइज़ कर लूँगी और थोड़ा वेट करूँगी ताकि मेरा जो ये सीरम वगैरह सब था वो सब स्किन के अंदर एब्जॉर्ब होए। मैं डायरेक्ट अप्लाई नहीं करूँगी और मैं आप लोग को भी यही सजेस्ट करूँगी। ओके, लैक्मे एब्सोल्यूट का ब्लर वाला प्राइमर, ये ना प्राइमर काफ़ी अच्छा है, आपके फिल कर देता है पोर्स को, ब्लर कर देता है और आपको एक टिंट प्रोवाइड कर देता है, मतलब tint as a colour corrector भी, मतलब इसको ना आप अपने आइज़ के अंडर आइज़ में भी लगा लिया करो, क्योंकि ना ये हल्का सा वर्क करता है, है ना, वर्क करेगा क्योंकि इस पर टिंट है बिल्कुल, देखो ना आप खुद देखो। सो, फिर उसके बाद एन वाई बे का न्यूली ये वो था स्ट्रोब क्रीम, इसलिए गोल्डन शेड में था। सो, मैंने उसको लगा लिया ताकि बिल्कुल मेरा मतलब जो बेस है बिल्कुल स्मूथ, सॉरी ग्लोई सा लगे, डूई सा लगे, मस्त लगे बिल्कुल। नायका का यहाँ पे ले रही हूँ मैं फाउंडेशन। फाउंडेशन इसमें मेरा शेड पता नहीं कौन सा था यार, मेरे को याद नहीं आ रहा था, बट यार ये फाउंडेशन गाइस ट्रस्ट मी इतना फुल कवरेज है ना कि मतलब मज़ा ही आ गया यार, इतना मस्त फाउंडेशन है। डॉट डॉट करके अपने फेस में अप्लाई करूँगी, ज़्यादा अगर भर भर के अप्लाई करूँगी तो मतलब केकी हो सकता है, मुझे केकी नहीं चाहिए। तो पहले तो मैं अपने ब्रश की हेल्प से ब्लेंड कर रही हूँ, आप इसकी कवरेज देखना बस। Okay, look at coverage, full coverage है, मतलब फुल कवरेज, मतलब बहुत अच्छा है। अगर आप कोई अच्छा फाउंडेशन में इन्वेस्ट करना चाहते हो ना, सो आप इधर उधर ये सब मत करो, डायरेक्ट आप ले लो नायका का, बहुत अच्छा है। जितने आपके स्पॉट्स वगैरह होंगे, मतलब डार्कनेस होगी, सब इसको कवर कर देता है आराम से। उसके बाद मैंने अपने ब्यूटी ब्लेंडर में, ये मिनीसो का ब्यूटी ब्लेंडर है, अभी तक चल रहा है, उसमें सेटिंग स्प्रे लगा के अच्छे से मैंने ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से ब्लेंड किया। हालांकि कवरेज थोड़ी कम हो जाएगी, बट ये अच्छे से सेट हो जाएगा अगर आप ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से करो तो। ओके, सेटिंग स्प्रे लगा के।
उसके बाद यहाँ पे मैंने पर्पल का लिया, ये है सॉरी ये क्या है, कंसीलर या अपनी अंडर आई में लगाऊंगी, पूरी अंडर आइज़ में थोड़ा सा ज़्यादा लगाऊंगी। वैसे तो मैं हमेशा ही कम लगाती हूँ और यू यू ऑल नो कि मैं बहुत कम लगाती हूँ या तो फिर मैं लगाती ही नहीं हूँ। बट अभी मेरे थोड़े से डार्क सर्कल्स दिख रहे थे तो मैंने सोचा क्यों ना मैं कंसीलर लगा ही लेती हूँ। अच्छे से कंसीलर वगैरह लगा लिया और रेने का फेस, रेने का ये है ट्रांसलूसेंट पाउडर, ये मुझे ब्रांड ने खुद भेजा था तो मैंने मुझे इस, मतलब मेरे पास ना इसका थ्री शेड्स है। सो, सबसे पहले इसको मैं अपने अंडर आइज़ में लगा कर बेक करूँगी अपना फेस को, जहाँ जहाँ पे मुझे नीड है, मतलब कि under eye, forehead, mouth area, अच्छे से करके छोड़ दिया मैंने, ठीक है। जब तक के लिए आप इसको छोड़ो, मतलब इसको ना आप तब तक छोड़ दो जब तक आप अपनी आईब्रोज कर दो। इसको जितना खाना होगा ना, सोखना होगा ना, ये सोख लेगा, ठीक है। तो जब तक हम अपनी आईब्रोज़ को फिल करेंगे। मास्क कॉस्मेटिक की ये थी आईब्रो पैलेट, इसमें से मैंने ब्राउन शेड लिया और अपनी आईब्रोज़ को अच्छे से फिल कर रही हूँ, ठीक है। पहले आप बीच से पूरी फिल कर लो, उसके बाद लाइंस वगैरह ड्रॉ कर लो। अब यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, और एक ना कंसीलर की हेल्प से थोड़ा थोड़ा सा क्लीन कर लिया मैंने, ठीक है। ज़्यादा अच्छे से नहीं, बस हल्का हल्का मैंने क्लीन किया और स्पूली की हेल्प से कॉम कर लिया, ठीक है। सो ये हो गई हमारी आईब्रो डन। और यहाँ पे हमारा इसको जितना सोखना था इसने सोख लिया है, मेरा बेस अच्छे से सेट कर दिया है। सो अभी जो भी एक्सेस पाउडर दिख रहा है ना, उसको मैं एक ब्रश की हेल्प से रिमूव करती जाऊँगी, ठीक है। सो you can see कि कितना इजीली मतलब कि मेरा फेस बहुत अच्छे से सेट हो गया है और मैंने सेटिंग स्प्रे भी लगाया है ब्यूटी ब्लेंडर में। तो ये ना ऐसा बेस हो गया है कि ये बेस आपका ख़राब नहीं होगा जल्दी, मतलब ख़राब नहीं होगा, ओके ओके। अभी यहाँ पे अच्छे से मैंने क्लीन अप क्लीन अप कर लिया है। काफ़ी लंबी क्लिप पड़ गई यार। यहाँ पे मैं ले रही हूँ आई शेडो पैलेट। ये आई शेडो पैलेट है, पता नहीं कौन सी आई शेडो पैलेट है गाइस, बहुत पहले ली थी। आप लोग कमेंट करो, मेरे को तो याद ही नहीं आ रहा है कौन सी है। ओ, पता नहीं, हमें को याद नहीं आ रहा। इसमें से ब्लू शेड लिया है, एक पॉइंटेड कलर का, सॉरी एक पॉइंटेड ब्रश लिया है मैंने, उसको अपनी आईज़ की कॉर्नर कॉर्नर में मैंने दोनों में मतलब कि ब्लू कलर लगा लिया, ठीक है। एक दोनों एक आईज़ की कॉर्नर में मतलब मैंने लगाकर दोनों आईज़ की कॉर्नर में लगा लिया। उसके बाद मैं एक फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से धीरे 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 ब्लेंड करती जा रही हूँ, ठीक है। यू कैन सी थोड़ा थोड़ा ब्लेंड कर दिया। ब्लेंडिंग में आप ज़्यादा टाइम दो, ब्लेंडिंग ब्लेंडिंग अच्छे से करो और आधा ग्राम तो आपका ब्रश कर देगा अगर आपके ब्रशेस अच्छे हुए तो। पर्पल शेड लिया, पिंक शेड लिया, मिक्सअप किया और फिर ये फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से इसको मैंने फिर से मतलब ब्लेंड किया, ठीक है, ताकि थोड़ा सा और अच्छा स्मोकी टाइप का इफेक्ट है। काफ़ी अच्छा आई शेडो लग रहा था, मतलब बिल्कुल प्रोफेशनल टाइप का लग रहा था, बहुत प्यारा लग रहा था, ठीक है।
अभी क्या करना है, यहाँ पे मैंने सिल्वर शेड लिया, वाइट वाला सिल्वर शेड लिया, इसमें था। और उसके बाद मैंने अपनी लिड्स में लगाया, जहाँ लिड्स में जगह खाली थी ना वहाँ पे लगा लिया अच्छे से। यार मैंने क्लिप्स ज़्यादा लंबी लंबी डाल दी हैं यार। फिर उसको अच्छे से ब्लेंड कर दिया और मिक्सअप कर दिया ताकि कोई भी हार्श लाइन ना रह जाए, ठीक है। सो, कितना इजी और मतलब सही लुक है, कितना इजी और अट्रैक्टिव है, है ना। और मामा अर्थ का ये न्यूली लॉन्च्ड काजल है, इसकी टिप मुझे इतनी पसंद आती है कि मतलब मेरे को ये काजल मेरा फेवरेट हो गया है। अच्छे से यहाँ पे मैं हल्का सा विंग आईलाइनर क्रिएट करूँगी, हल्का सा विंग निकालूंगी, ज़्यादा नहीं निकालूंगी गाइज। एल ए एटीन का काजल है, भले ये थोड़ा सा आ, सस्ता है और मतलब कि आप लोग को भले नहीं पसंद आता हो, बट ये काजल मुझे लिटरली पसंद आता है क्योंकि ना वन स्वाइप में ही मतलब ये ब्लैक एस ब्लैक हो जाता है। और हाँ, काजल वगैरह ना आप अच्छे से कैप बंद करके रखा करो, क्योंकि मेरे काजल्स के कैप खुले रहते हैं ना, तो मैंने नोटिस किया कि वो भी लाइक सूख गए मतलब। तो या यहाँ पे अच्छे से मैं ब्लैक कलर लेके अपनी आईज़ के नीचे थोड़ा सा मतलब कि लगा लूँगी, स्मच कर लूँगी, ताकि है ना जो मेरा काजल है ना वो बिल्कुल भी ना निकले और मतलब फैले ना बिल्कुल भी, ठीक है, वाटर प्रूफ हो जाए। और एक फ्लफ़ी ब्रश की हेल्प से मैं इसको जो कलर अभी मैंने लगाया ना ब्लैक कलर नीचे, उसको हल्का सा स्मज स्मज कर लूँगी, ओके। नायका का यहाँ पे लिया है मैंने मस्करा, आप कोई भी मस्करा ले सकते हो, मतलब आपके पास जो है आप वो मेकअप से करो, बट आप ऐसा मेकअप कर सकते हो आपके पास जो है। अब आप लोग कमेंट करो कि दीदी मेरे पास ये नहीं है वो नहीं है, ऐसा नहीं है गाइज, मैं ये नहीं कहती कि आप यही लगाओ, बट आपके पास जो है आप वो लगाओ, क्योंकि जब मैं भी, मेरे पास कुछ नहीं था तो मेरे पास जो था मैंने उसी से ही स्टार्टिंग की थी ना यार, वही। यहाँ पे अब मैं अपनी आई लैशेस लगा रही हूँ। मेरी आई लैशेस होती है कैलालिस की, क्योंकि मुझे इतनी पसंद आ गई हैं कि मैंने बड़े-बड़े पैकेट्स मंगा करके रख लिए थे। पहले मैंने सबसे पहले थ्री पेयर्स वाला मंगाया, फिर मैंने ख़रीदा यहाँ से एक फोर फाइव हंड्रेड का लोकल मार्केट से, वो भी ख़त्म हो गया। अभी यहाँ पे मैंने वापस कैलालिस की मंगाई है। अच्छा, लैशेस लगा ली, अभी वो लैशेस का पट्टा होता है ना वो ना दिखे, इसलिए मैं उसको हाइड करने के लिए मतलब मैंने वो किया है, ठीक है। ब्लैक कलर का लाइनर लगाया, कॉन्टोरिंग कर ली, एन वाई बे के उससे पैलेट से कॉन्टोरिंग कर रही हूँ अच्छे से। कॉन्टोर ज़रूर कर लिया करो गाइस, इससे पता है क्या होता है, आपका जो फेस होता है ना उसको डायमेंशन मिल जाती है, बहुत ज़्यादा फूला फूला सा नहीं लगता है, मोटा मोटा सा नहीं लगता है, डायमेंशन मिल जाती है, फेस चब्बी चब्बी सा नहीं लगता है और बहुत ज़्यादा गोरा गोरा नहीं लगता है। और जब आप अपनी नोज़ को कॉन्टोर करो ना तो उसके बाद आपको ऐसे पाउडर से आजू बाजू में सेट करना ही है, ताकि यही होता है प्रोसेस, तो यही है, आजू बाजू में आपको सेट करना है ताकि आपकी नोज़ लिटरली पतली ही लगे, ठीक है।
मैंने थोड़ा चिन चिन में भी लगाया है ताकि ऐसा लुक आए, अभी आप समझ ही गए होंगे। असफा लाल का मैंने यहाँ पे ब्लश लगाया और ये ब्लश मैंने कॉन्टोर के ऊपर लगाया है, एप्पल ऑफ द चीक में नहीं लगाया है। मेरे को काफ़ी अच्छा लगता है जब मैं ऐसे लगाती हूँ ब्लश, ओके। काफ़ी प्रोफेशनल टाइप की फीलिंग आती है। वेट एंड वाइल्ड का मेगा ग्लो हाइलाइटर है, ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है, लगाया भी मैंने बहुत है बट ये है ना गिर गिर के ख़त्म हुआ है। मेन मेन पॉइंट मतलब चीक बोन्स, जॉ लाइन, नहीं सॉरी चीक बोन्स और chin area, forehead, cupid bow, nose, eyes के कॉर्नर्स में जहाँ जहाँ मतलब मेन मेन होता है हम वहाँ वहाँ लगा लेंगे, ठीक है। आप भी कुछ ऐसे कर लेना, लंबी लंबी क्लिप पड़ गई तो मेरे से बोला ही नहीं जा रहा गाइस। अच्छा और बताओ आप लोग, अच्छा आपने अभी तक मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो नहीं किया है, प्लीज़ जल्दी से फॉलो करो, मैं कुछ नहीं जानती, फॉलो करो मुझे। L I T my glam की ये लिपस्टिक है, इसका शेड देख रही थी, मुझे इसका शेड ही नहीं मिल रहा था, बट मतलब इसका लिपस्टिक का कलर ओ माय गॉड बहुत सही है यार। यहाँ पे मैंने गाउन पहन लिया और यहाँ पे मैं बना रही हूँ थोड़ा सा पीछे से बन, क्योंकि मेरा मन था कि मैं एक हेयर स्टाइल करूँ। बन बना लिया और आगे से क्लीन गर्ल वाली हेयर हेयर स्टाइल कर ली है, पीछे से थोड़े थोड़े से मैंने बाल ओपन कर लिए हैं। सो यही था मेरा आज का लुक, कैसा लग रहा है कमेंट करके बताओ। ब्लू गाउन के साथ किया है मैंने पूरा ये वाला लुक, और ज्वेलरी वगैरह डालूंगी, इयररिंग पहन रही हूँ यहाँ पे, और एक हाथ में ब्रेसलेट पहनूंगी। इयररिंग भी नहीं पहने जा रहे थे पहले ना, मैं वाइट इयररिंग पहन रही थी, बट एट द एंड मैंने सोचा ब्लू पहनती हूँ, ब्लू के साथ ब्लू ही अच्छा लगेगा। लिपस्टिक इसमें सूट कर रही है कि नहीं, आप लोग मुझे सबसे पहले ये कमेंट करके बताओ। हेयर स्टाइल कैसे लग रही है वो भी कमेंट करना। और this is my final look, overall look बहुत ही प्यारा लग रहा है, मतलब करवा चौथ के लिए भी। बेंगल डाल दिया मैंने यहाँ पे। एंड या नेक्स्ट वीडियो कौन से टॉपिक में आप लोग को चाहिए है प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना, और मैं सबके कमेंट्स पढ़ती हूँ, भले ही लाइक ना कर पाऊँ पर पढ़ती हूँ। तो या मैं मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, love you, take care, bye bye guys, love you.